सभी का स्वागत है। हम आपके सुरक्षा और फायर प्रिवेंशन के सभी पहलुओं से संबंधित जानकारी के लिए आपके सुरक्षा सलाहकार हैं। आने वाले राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के विषय पर हम सुरक्षा नेतृत्व के लिए एनवायरनमेंटल, सोशल और गवर्नेंस ESG उत्कृष्टता पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। जरूरी है कि क्लियर परफॉर्मेंस इंडिकेटर स्थापित किए जाएं, जो सुरक्षा और ESG सिद्धांतों के लीडरशिप प्रैक्टिस और व्यापक संगठनात्मक सेफ्टी कल्चर को बढ़ावा दे और उसका मूल्यांकन करे। ये संकेतक स्मार्ट होने चाहिए, स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रेलेवेंट और टाइम बाउंड। यहाँ आपकी रणनीति के पहले चरण के रूप में इन प्रदर्शन संकेतकों को विकसित और लागू करने का तरीका है। आइए ESG और सुरक्षा नेतृत्व लक्ष्यों को परिभाषित करना शुरू करें। हम ये स्पष्ट रूप से परिभाषित करके शुरू करते हैं कि आपके संगठन के लिए ESG उत्कृष्टता का क्या अर्थ है, विशेष रूप से सुरक्षा नेतृत्व पर ध्यान केंद्रित करते हुए। इसमें कार्यस्थल दुर्घटनाओं को कम करने, पर्यावरण संरक्षण उपायों को मजबूत करने, कर्मचारी कल्याण में सुधार और नैतिक शासन सुनिश्चित करने की प्रतिबद्धताएं शामिल हो सकती हैं। इस दृष्टिकोण से ध्यान केंद्रित क्षेत्र के लिए परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स विकसित किए जाएंगे। सुरक्षा नेतृत्व के प्रदर्शन और ESG लक्ष्यों पर इसके प्रभाव को माप सकें ऐसे परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स विकसित करें। आइए एनवायरनमेंटल, सोशल और गवर्नेंस पहलुओं में प्रत्येक के उदाहरण लेते हैं। एनवायरनमेंटल इंडिकेटर्स एक संगठन के पर्यावरण या एनवायरनमेंट के प्रति प्रतिबद्धता का मूल्यांकन करने के लिए महत्वपूर्ण मापदंड का कार्य करते हैं। पर्यावरणीय घटनाओं में कमी एक प्रमुख संकेतक है, जो उन घटनाओं को कम करने में बढ़ाई गई सुरक्षा प्रोटोकॉल की प्रभावशीलता को दर्शाता है, जो पर्यावरण को हानि पहुंचाती है, जैसे कि स्पिल और एमिशन। यह मापदंड एक संगठन की प्रकृति पर अपने नकारात्मक प्रभाव को कम करने के समर्पण को दर्शाता है। इसी तरह वेस्ट रिडक्शन और रिसाइकल पर्यावरणीय स्टीवर्डशिप के महत्वपूर्ण संकेतक हैं। वे वेस्ट मैनेजमेंट प्रयासों में प्रगति की निगरानी करते हैं, उत्पन्न वेस्ट की मात्रा में कमी को उजागर करते हैं और वेस्ट रिसाइकल प्रथाओं में सुधार को प्रदर्शित करते हैं। मिलकर ये संकेतक एक संगठन के पर्यावरणीय प्रदर्शन का एक व्यापक दृश्य प्रदान करते हैं, जो आने वाली पीढ़ियों के लिए प्लानेट को संरक्षित करने की उसकी प्रतिबद्धता को दर्शाता है।
सोशल इंडिकेटर्स जैसे कार्यस्थल दुर्घटना और घटना दरों के साथ साथ कर्मचारी कल्याण और संतुष्टि जैसे सामाजिक संकेतक एक संगठन की सामाजिक जिम्मेदारी और संचालनात्मक उत्कृष्टता के महत्वपूर्ण माप हैं। ये संकेतक कार्यबल की सुरक्षा, स्वास्थ्य और खुशी के बारे में अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। कार्यस्थल सुरक्षा प्रोटोकॉल, स्वास्थ्य पहलों और कर्मचारी सहायता कार्यक्रमों की प्रभावशीलता को उजागर करते हैं।
दुर्घटनाओं और घटनाओं की कम दर सुरक्षित कार्य वातावरण का संकेत देती है, जबकि कर्मचारी संतुष्टि और कल्याण के उच्च स्तर सहायक और सकारात्मक संगठनात्मक संस्कृति को दर्शाते हैं। मिलकर ये मैट्रिक्स या इंडिकेटर सोशल परफॉर्मेंस बल्कि इसकी समग्र उत्पादकता और प्रतिष्ठा पर भी प्रभाव डालते हैं। गवर्नेंस इंडिकेटर्स जैसे कि सेफ्टी और एनवायरमेंटल रेगुलेशन और ट्रेनिंग डेवलपमेंट एक संगठन की संचालनात्मक अखंडता और नैतिक स्थिति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कॉम्प्लायंस सुनिश्चित करता है कि व्यवसाय पर्यावरणीय संरक्षण और कार्यस्थल सुरक्षा के लिए कानूनी मानकों और सर्वोत्तम प्रथाओं का पालन करें। मिटिगेटिंग रिस्क और सस्टेनेबिलिटी को बढ़ावा देते हैं। दूसरी ओर ट्रेनिंग डेवलपमेंट आवश्यक ज्ञान और कौशल से सशक्त बनाते हैं। यह इंडिकेटर्स किसी भी कंपनी के निरंतर सुधार और नवाचार की संस्कृति को बढ़ावा देते हैं। मिलकर ये संकेतक एक संगठन की जिम्मेदार शासन, संचालनात्मक उत्कृष्टता और इसके कार्यबल और पर्यावरण की भलाई के प्रति प्रतिबद्धता को उजागर करते हैं। वे एक संगठन की नैतिक प्रथाओं, नियामक अनुपालन और एक सुरक्षित और सस्टेनेबल संचालनात्मक मॉडल के प्रोत्साहन के लिए समर्पण को मापने के लिए बेंचमार्क के रूप में कार्य करते हैं। आइए अब कुछ इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रेटेजी पर नज़र डालते हैं। बेसलाइन मेजरमेंट्स, कोई भी नए इंडिकेटर को लागू करने से पहले प्रत्येक संकेतक के लिए आधारभूत या बेसलाइन मेजर दर्ज करें ताकि समय के साथ प्रगति को ट्रैक किया जा सके। एक्शन प्लान, किसी भी इंडिकेटर के लिए एक्शन प्लान में जिम्मेदार पार्टियां आवश्यक संसाधनों और उपलब्धि की समय सीमाओं को रेखांकित करते हुए कार्य योजनाएं विकसित करें। नियमित मॉनिटरिंग और रिपोर्टिंग, इन संकेतकों की नियमित निगरानी के लिए एक कार्यक्रम स्थापित करें, साथ ही समय समय पर हितधारकों को प्रगति और सुधार के क्षेत्रों को दर्शाने के लिए रिपोर्टिंग करें। इस प्रकार संगठन जटिल चुनौतियों को प्रभावी ढंग से नेविगेट कर सकते हैं, प्रदर्शन में सुधार कर सकते हैं और सतत सफलता प्राप्त कर सकते हैं। इम्प्लीमेंटेशन बिजनेस प्रोसेस का हिस्सा है और एक रणनीतिक दृष्टिकोण की मांग करता है। संगठन के भीतर लीडर्स की पहचान करना और उनको जवाबदेह बनाना। ये रणनीतिक प्राथमिकताएं ईएसजी उद्देश्यों को एक स्पष्ट दिशा देती है और अपने कार्यों के माध्यम से प्रतिबद्धता दिखाती है। इसी तरह सभी स्तरों पर कर्मचारियों को प्रोत्साहित करती है, साथ ही साथ एक ऐसी संस्कृति को बढ़ावा देती है जहां हर कोई सामूहिक लक्ष्यों की प्राप्ति में योगदान देता है। इस प्रकार के एकीकरण के माध्यम से ये केवल स्वतंत्र परियोजनाओं से अधिक बन जाती हैं, वे संगठन के निरंतर सुधार और सस्टेनेबल सफलता को बढ़ावा देती हैं।
निरंतर सुधार एक गतिशील प्रक्रिया है। नियमित रूप से परफॉर्मेंस को रिव्यू करना, खास करके निर्धारित संकेतों के संगठन प्रतिक्रिया और सीखे गए पाठों को एकीकृत कर सकते हैं, उन्हें अपनी रणनीतियों और क्रियाओं को परिष्कृत करने में सक्षम बना सकते हैं। इस तरह ये चक्र सुनिश्चित करता है कि संचालन विकसित होते उद्देश्यों और चुनौतियों के साथ संरेखित रहे। ये दृष्टिकोण न केवल संचालनात्मक उत्कृष्टता को बढ़ावा देता है बल्कि स्थिरता और सुरक्षा प्रदर्शन में प्रतिस्पर्धी लाभ और सक्रिय सुधार की संस्कृति को भी प्रोत्साहित करता है। इन चरणों को लागू करना और स्पष्ट, मापनीय प्रदर्शन संकेतक स्थापित करना उन संगठनों के लिए महत्वपूर्ण है जो अपने व्यापक ESG लक्ष्यों के भीतर सुरक्षा नेतृत्व को एकीकृत करने का लक्ष्य रखते हैं, इस प्रकार ESG उत्कृष्टता प्राप्त करते हैं। यह व्यवस्थित दृष्टिकोण न केवल सुधारित सुरक्षा और स्थिरता परिणामों की ओर ले जाता है बल्कि संगठन की प्रतिष्ठा को भी काफी बढ़ाता है और हितधारकों के बीच विश्वास निर्माण करता है। निरंतर सुधार, समीक्षा, अनुकूलन और बेंचमार्किंग पर प्राथमिकता देकर कंपनियां उद्योग के रुझानों से आगे रह सकती हैं, नियामक आवश्यकताओं को पूरा कर सकती हैं और हितधारकों की अपेक्षाओं को पार कर सकती हैं। अंततः ESG सिद्धांतों को मूल व्यावसायिक प्रथाओं में एकीकृत करने की यह प्रतिबद्धता एक आगे की सोच वाली मानसिकता को दर्शाती है जो केवल वित्तीय प्रदर्शन को महत्व नहीं देती, बल्कि सामाजिक जिम्मेदारी और पर्यावरणीय स्टीवर्डशिप को भी महत्व देती है, जिससे कॉर्पोरेट उत्कृष्टता के लिए एक नया मानक स्थापित होता है।
Thank you for watching our video. If you found the content informative and valuable, please consider subscribing to our YouTube channel. Don't forget to leave your thoughts in the comments below and hit the bell icon to receive regular updates on our latest videos. We're excited to bring you content that celebrates and promotes awareness around safety practices and principles. Your support helps us continue to spread important messages about safety and well-being. Share, subscribe, comment, and stay tuned for more updates.